आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका train ticket चोरी हो गया है तो आपको क्या करना चाहिए। Train ticket आपका चोरी हो गया है, इस कंडीशन में क्या करना है। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि किसी को भी अगर ticket जो होता है train का, अगर किसी का चोरी हो गया या कहीं किसी का गिर गया और आपको वो ticket मिल जाता है, तो वो ticket उठा के जो है आप नियरेस्ट जो भी railway station हो वहाँ पर जाके जो आपका चीफ reservation सुपरवाइजर होता है या फिर स्टेशन मास्टर होता है, ठीक है, आप उसको जो है वो ticket दे सकते हैं, या फिर स्टे-, स्टेशन सुपरिटेंडेंट होता है उसको भी आप ticket वहाँ पर सौंप सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि भैया आपका ticket lost हो गया है, चोरी हो गया या कहीं गिर गया है, तो दोबारा उसको कैसे प्राप्त कर सकते हो। दो इसमें केस बनता है। पहला केस है कि यात्रा करने से बहुत पहले आपका ticket चोरी हो गया या कहीं गिर गया, ठीक है। और दूसरा केस ये है कि आप स्टेशन पहुंच चुके हो या फिर आप train में हो और आपका ticket चोरी हो जाता है। दोनों केस में आपको क्या करना चाहिए ये आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है। अब अगर आपका ticket lost हो गया है यात्रा करने से पहले, कुछ दिन पहले, एक दिन, दिन दो दिन पहले, तो तुरंत आपको जो भी नियरेस्ट railway station है वहाँ पर पीआरएस काउंटर होता है, वहाँ पर आप एक written request लेके जाइए, अपना आईडी प्रूफ भी ले जाइए, उसमें जो भी आपका train नंबर है, डेट ऑफ Journey है, क्लास ऑफ ट्रेवल है, ठीक है, फ्रॉम स्टेशन टू स्टेशन कहाँ जाना है, कहाँ से जाना है, वो सब लिख के written request में जो जो पैसेंजर है उनका नाम लिख लीजिए, उनका एज वगैरह सब लिख लीजिए, ठीक है। सारा डिटेल जितना लिख सकते हैं उसमें लिख लीजिए written request में, उसको ले जाइए और जाके पीआरएस काउंटर पर जाइए, वहां बताइए कि ticket मेरा जो है ना लॉस्ट हो चुका है, गिर गया है या चोरी हो गया, जो भी है, आप वहां पर बताइए, जरूरी है करना, क्योंकि आपका जो ticket गिरा है, ठीक है, वो आपका जो ticket है वो ऑनलाइन ticket तो नहीं, वो पेज वाला ticket जो मिलता है ना, वो पन्नी कागज वाला ticket, उसका बात कर रहा हूँ। वो ticket किसी और को अगर मिल जाएगा मान लीजिए, तो वो उसको कैंसिल करवा, कैंसिल भी करवा सकता है। इसलिए जरूरी है कि जितना जल्दी हो सके आप तुरंत वो पहुंचिए written request लेके और वहां पर जाके दीजिए, ताकि आपका ये प्रॉब्लम जल्द से जल्द वहां पर सॉल्व हो जाए और आपका duplicate ticket आपको मिल सके, ठीक है। अगर आपका ticket जो है यहाँ पर आपका ticket अगर तत्काल है या फिर वेटिंग लिस्ट है, तब तो उसका duplicate ticket वो आपको नहीं मिलने वाला है। लेकिन आपका ticket अगर कन्फर्म या RAC है तब आपको duplicate ticket वहां पर आपको मिल जाएगा। आपको जो है वहां पर जो है ना स्टेशन मास्टर जो है आपका duplicate ticket जो है इशू कर दे, कर देगा। इसके लिए जो है ना आप जो है कुछ चार्ज आपको लगेगा, आप स्लीपर हो या फिर आपका सेकंड स्लीपर हो, आपको पचास रुपये का चार्ज लगेगा। और दूसरे जो भी आपके यहाँ पर क्लासेस होते हैं train में, उसमें आपको सौ रुपये का चार्ज इसमें लगेगा duplicate ticket इशू करवाने का, अगर आप यात्रा स्टार्ट होने से बारह घंटे पहले पहुंच जाते हैं।
अगर आप 12 घंटे के बाद पहुंचते हैं, यात्रा होने से 12 घंटा के पहले पहुंचते हैं तब तो उतना आपको चार्ज लगेगा, लेकिन 12 घंटे के बाद पहुंचते हो तब आपको 50 परसेंट चार्ज लग सकता है। और उसमें भी जो है आपका RAC जो ticket होगा उसका duplicate ticket इशू नहीं होगा, जो आपका कन्फर्म होता है उसी का ticket यहाँ पर डुप्लीकेट आपको इशू होगा। ये तो आपका केस होगा कि यात्रा करने से 12 घंटे पहले या 2-3 दिन पहले आपको ticket चोरी हो गया तो ये कर सकते हो। लेकिन मान लीजिए आप स्टेशन पहुंच गए हो यात्रा करने के लिए, ठीक है, या फिर आप train में हो, ठीक है, उस केस में आपका ticket मान लीजिए वहां पर कहीं गुम हो गया है, ठीक है, मान लीजिए train में ही गुम हो गया है, तो सबसे पहले जो है आप जो भी आरपीएफ के जवान जो है वहां पर तैनात होते हैं, उनकी ड्यूटी होती है, ठीक है, पुलिस की, आप जो है सबसे पहले जो है ना उनको रिपोर्ट कीजिए, वहां पर अपना complain दर्ज करवाइए कि भाई आपका ticket जो है चोरी हो गया है। या फिर जो train में आपके जो टीसी होते हैं, जो Ticket checker होते हैं, ठीक है, जो ticket चेक करते हैं, उनको जल्द से जल्द आप खबर दीजिए कि हमारा ticket जो है चोरी हो गया है, ठीक है। और आपका जो है अगर आईडी प्रूफ आपके साथ रहेगा तब आपको वहां पर कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई समस्या आपको नहीं होगा, ठीक है। तो तुरंत जितना जल्दी हो सके आप उसका रिपोर्ट जरूर कीजिए टीसी को, या फिर वहां पर जो पुलिस ड्यूटी पर रहते हैं उनको आपको ये बताना पड़ेगा, और अपना आईडी प्रूफ जरूर रखिएगा ताकि आपको उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो, ये जरूरी है। तो ये चीज़ है, जब अगर आपका ticket चोरी होता है, यात्रा करने से 2-3 दिन पहले हो या फिर आपका train में हो जाए, तो जो आपको इंस्ट्रक्शन मैंने दिया है आप उसको यहाँ फॉलो जरूर कर लीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।